नमस्कार आप देख रहे हैं टियल नियूस की खास पेशकर्श, फेस टू फेस, मैं हूं निशा प्रभा हमारे इस खास कारिक्रव में हम बात करते हैं राजनितिक नुमाइंदों से आज इसी कड़ी में हमारे साथ हैं आम आदली पाटी से वार्ड नमबर छथिस से पार्षयत रुष्ट से आग आई एन से बाचित करते हैं और जानते हैं इनके अब तक के करियर के बारे में नमस्कार सर, स्वागत है आपका प्रोग्राम में सबसे पहले अपने पोलिटिकल करियर के बारे में बताएं अब तक आपकी जर्नी के बारे में बताएं I have started political career with one Sabha that was Shaheed Bhagat Singh Naujwan Sabha उस समय में इंडिपेंडेंट हमने विदान सभा कर चुनाव लड़ा हमारे एक मित्रु हुआ करते थे रमेश कुमार तो वी सेक्योड 18,955 वोट्स इसी कॉंसी से पठानकोट से और उसके बाद राजनीती का जो सफर है वो शुरू हुआ तो यूथ कॉंग्रेस नेता होने के बाद आपने पार्टी बदल ली आमाद्भी पार्टी में आ गए ये कैसे यूथ कॉंग्रेस में भी मैं प्रेजिट बना पठानकोट का वो इसलिए कि राहुल गांदी जी ने एक यूथ कॉंग्रेस का एक प्रक्रिया चलाई कि बई बाई जो है हम प्रेजिन्ट का चुनाव करेंगे तो पहले क्या होते थे जो MP होते थे यह प्रेजिन्ट होते थे स्टेट के वही चिठी लिखे दे देते थे अगर वैसी प्रक्रिया रहती तो शायद मैं कभी यूथ कॉंग्रेस में भी प्रेजिट नी बनता था नॉमिनेशन कर्मठ बहुत कर्मठ कारेकरता के रूप में हमने काम किआ सबसे जादा क्राउड जो था सबसे जादा जो नौज़वान थे वो हमारे साथ चलते थे सबसे जादा सफ़र्रेली इस भी हम देते थे वो कही ना कहीं जैनेस भावना रहती थी जो हमारे उपर सो काल्ड जो collide की रेलिई था बंडे हम इकठे करते हैं नारे बाजी हम करते हैं, ड 안돼 हम करते हैं बंडे पार्डेयरय अफै lugते बना और हम पुर हम ऑच्छे वपत खा विया हैं चाहिम और उमारी पर्मोशन नेटे हैं थाफियोद आप suyo अन्हारी थे is no तो अभी तप नहीं छोट आपका ऐसी कोई बात नहीं है मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो पेज बनाया जाता है जो आप कहरे हो कि एक जो पेज है वो आपका नहीं गटा है ये ओल इंडिया जो यूथ कॉंग्रस वाले जो दिली में बैठे हैं वो बनाते हैं बेज और वोई डिलीट कर सकते हैं मैं उसको डिलीट नहीं कर सकता हूं और मेरे मन से कॉंग्रस डिलीट हो गई मेरे मन से कॉंग्रिस का जो भी सारा सिस्टम ता वो डिलीट हो गया लेकिन अब उनकी क्या मनशा है उनोंने हाँ मेरे घर के बाहर जो है उसके बार में बता जिता हूं वो एक्षिली क्या है उस्टोन के साथ फिक्स्ट एक प्लेट है तो वो मेरे को पूरा पिलर तोड़ना पढ़ता मैं इस काबिल नहीं हूं मेरा फैनेंशल स्टेटस है मैं आपको बताना चाहते हूं मैं यहां मादमी गरीब आदमी हूं अगर मेरो मेरे तो थो नहीं प्लेर तो वो ड़ीर तो अब ही मेरी पॉकेट वो अलाओ नहीं करती है कि उसको मैं भी तर्वाओं क्यूंकि एक तो एमसी तो हम बन गए है चोटे मोटे खर्जे जो है रोज चोटे मोटे खर्जे हमें पोकेट से करने पड़ते हैं सेलरी भी जो है वो आठाट महीने दस-दस महीने बाद एक महीने की मिलती है को रहर है तो वस इढ़ते हैं तो वस्स इभी बुटाई कि वो स्टोन नहीं आःपा is लिए वो तो यह बोलने कि हमने जूटे बड़र नी कर रहे हो तो यह पूलेंगे लेकन बच्चा-बच्चा बोल रहे है अगर टिकेट की बात करें तो आपको क्या लगता है बठान कोड बेस पारप्टे की बात कर रहे हैं मैं आमादमी पाटी की बात कर रहा हूं, मैं नहीं जानता भी किसको मिलेगी टिकेट लेकिन मैं ये जरूर मेरा विश्वास है और जितनी भी टिकेट्स की अनॉंस्मेंट हुई है मतलब इससे मतलब मेरे मन में मेरी पार्टी के प्रती जो है शधा वो चार गुना होगी है क्योंकि अभी डॉक्तर विनोध है हमारे भुवा कॉंसिचूंसी से जो अनॉंस हुए है और बेलकुल आम परिवार से संबन देते हैं पैसे का मैं ये समझता हूं कि कोई उनका इतना सिस्टम नी ओगा मैरा कहल उनका जो जो रोजी रोटी है मेरी तरह किसी ना किसी तरह चलती हो भी वस उज़ानपूर से भी टिके रनांस हो चुकी है वहासी रनांस हो लोगों से अपना उन्होंने एक सर्वे कराना ता जो एक प्रोसीजर है यहर एक प्रतेक तरटकर इसटिक पार्टि का जो है पहले हो गया मेले हो गया वह पहले हो गया अने वाली बिस क्य tutti है वही शिकार जंदी में यह पहले नहीं देख जाता दा मैं बहुत कम देखने को मिलता दा यह आम अदमी संदीप जी का एक सीडी आ गया संदीप मंत्री थे हमारे आमाद्मी पार्टी दिलिस से और उसको पूरा हाइलाइट किया गया और ऐसे कही कांट दूसरी पार्टी में हुए मीडिया में उसको दिखाए नहीं गया बीजेपी के यूपी से मले में उनका नहीं जानता लेकिन आप नेट आउन करो, उसमें आप टाइप करोगे कि CD करके UP अब यह चह रहे है कि सकता में जो बैठे हैं वो मीडिया कंट्रोल कर रहे हैं इस वक्त आपकी पार्टी चिलाव यह कह सकता हूं कि वो मजबूर कर रहे हैं मीडिया क्यों कि आप यह अफवाहें जो है वो फैलाओ क्योंकि ऐसा है, médiya को रूश निया कोई दोश निया है, लेकिन यह कही ना कहीं यह जो बड़े जो इन्डियज घख बैटे हैं जिन सरकार है, मैं अब न्यूज चैनल्स की बात कर लेता हूं, तो न्यूज चैनल्स हैं मैं यह समझता हूँ कि लाइसेंस जो है वो कही ना-कहीं इंडियन गुर्मेंट से लेना पड़ता है। आप तब आपना निउच चैनल से ला सकते हैं। तो वो जब पाटी से गए है उनका चुनाग के नतीजों पर कोई असर पड़ेगा बिलकुल असर नहीं पड़ेगा है नहीं के अपड़ को जाने बाद म गा उनके जाने के बाद मुगा तेंट करी यह है युक्षाब जब सुच्चासिंग छोटेपुर सभाइड तब उस पहले मैंने मुकसर सभ में अरेली अर्डी करी ती और जो मुकसर सभ की रली ठी और झाहिए जो मुग गा की रली ती मुगः की रिली उससे कहीं जादा बड़ा ती और लोगों का और जादा विश्वास कार इससे पहले सुच्चा सिंग छोटे बुर्जी का परभाव आप ये समझ लो कि ये उनका लोगसभा क्षेतर है सेंस कि उन्होंने लोगसभा चुनाव लड़ा है तो ये लोगसभा क्षेतर में आज तक आम आदमी पार्टी की या किसी भी राजनितिक पार्टी की रली नहीं हुई जितनी बड़ी रली अभी तो दिन पहले बार आक्टूबर को ही आप C.I.D. से फीड़बैक ले सकतें आप अठानकोट की जन्ता से फीड़बैक ले सकतें बातों को सिल्सला यूँँ ही चलता रहेगा मिलते हैं एक छोटे से कमर्शिल बेके बाद। Modern Sandeepni School is boarding come day boarding school with 18 years of experience. School has a wonderful sports infrastructure. School is fully equipped with ultra-modern labs, hostel, transport and mess facilities. For admissions, please contact Modern Sandeepni School, Pathan Court. After the break, please welcome back to you. Aamadmi Party, Parshid, Roj Siyadu. Our next question is, Your government has made a lot of great advice in Delhi. Do you think that they have a place in their hopes? Yes, absolutely. In Delhi, there is no time to come to the government in Delhi. And they have done such a work that all over the world in the media, which are all over the world. Like you take a clinic, that has never happened. And like E-Rikshya will start, like for traffic control and pollution control. No one has thought about it in 70 years, that it can be in this way. So, there are some pre-Wi-Fi, and Bidjli Connect Free, and Pani-Rajanitians, that have been released, right? No, it is not. It is true. It will be true. Until then? In a few days. In a few days. As much as I have said, as much as I have a feedback from the party, whatever the work is pending, the work is going on. And I have told you, that it has not been a half-time time. And about 50% of the work that has been done, the people of Delhi have been done, they have been done. And about 50% of the work that has been done, will be done very quickly. Now, if you talk about the Pathan court, then the people of the government are, and the mayor, how much are you doing with the work of their work? I am not really happy. The mayor has been done in the past two years, the mayor and the corporation has been done. It is not a job. The job is done very far. The job is done very far. The job is done very far. The job is not a job. I am not saying that. I don't believe the truth of the people of the government. Because I don't believe the truth of the government. If they will say something about me, they will be ruined their feelings. And by their job, they will come to the job. They will be a bad person. What officials will say to them, they will do. But they are very proud. They are doing the whole dictatorship. Any job that is not their party, it is not their party. They will come to the party. So what is the job you will do that the BJP does not do? First of all, we will finish the war. We will finish the war. We will finish the war. Do you want to become a leader? If you have a chance? I will finish the war. I will finish the war. What will you do that? I will finish the war. Why should people remember for that? Yes. I will finish the war. It is, in a very few moments, I will finish the war. I will get a parole. I am a younger man. In my opinion, I am a much better person. I am a man of 20,000 to 25,000 dollars. I am gonna have 2 daughters. A small family. And in all 25,000 dollars, में एक आम आदमी का गुजारा अच्छे स्कूल में अगर आप पढ़ाएंगे सेंट जोसे अच्छे स्कूल में बढ़ती है तो बड़ी मुश्किल से मैं उसमें से आप आप देखिये का उसमें से में 10,000 रुपे में मैंने 2 रेडियां लगा रखी है अपनी पॉकेट से जित कि आदा में टूबन लेकर आँगा लेकिन कॉर्परेशन सहयूग नहीं करती है अगर मैं मले बन जाता हूं तो मैं यह समझता हूं मैं इतना कमजोर नहीं रहूंगा और मेरे मन के भाव जो है वो लोग जानते हैं सिर्फ जाते जाते हमारे वोटर्स के लिए अपका क्या स् मैं वोटर्स को बस यही प्रात्ना करना चाहता हूं सत्तर साल आपने दोनों पार्टियों को दियें अकाली दल और बीजेपी और कॉंग्रस को इस बार मौका आम आदमी पार्टी को दीजिए जय हंत जय भारत और मैं साद में यही कहना चाहूंगा प्रशंसा करता हूं टी कीमती समय दिया इसके लिए आपका बहुत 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 शुक्रिया आपका भी शुक्रिया यह थे हमारे साथ रोहित स्याल वाट नंबर 36 से आमादमी पार्टी पार्शित एक और नई शक्सियत के साथ फिर हाजिर होंगे तब तक के लिए नमस्कार